तो वो वन प्लस 90 का जो कुछ लिक्स निकल के आ गया है जो कि आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ वन प्लस 90 काफी इंडरेस्टिंग फोन रहने वाला है इंडिया में और आप सभी को पताऊगा वन प्लस का फोन काफी इंडरेस्टिंग होता है आप सिर्फ भी को पता हुआ साइध कि OnePlus 9 स्री जो अल्रेडी इंडिया में लॉंच हो चुका है सिर्फ बचा था OnePlus 9T जो कि आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा OnePlus 8T जो था कापर इंटरेस्टिंग फोन था अब सुर्फ बचा था OnePlus 9T तो ये भी फोन आपको देखने को मिल जागा तुँ इस वीडियो में आप से बात करेंगे OnePlus 9T हमें कब इंडिया में देखने को मिलेगा और किस पराज के साथ हमें देखने को मिलेगा कितना प्रूसेसर होगा, क्या प्रूसेसर होगा, कितना अजी भी कर रहा है हम होगा सब कुछ आपको इस वीडियो में और डीटेल के साथ बताने वाला हूँ OnePlus 90 में तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आएगा तो क्या करना है वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जाके हमारे इंस्टाग्राम अकाउन को जरूर जाके फॉलो करना है तो चलिए बात कर लेते हैं OnePlus 90 के बारे में OnePlus 90 कापी इंट्रेस्टिंग फोन रहने बाला है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है तो आप से बात कर लोता हूँ, OnePlus 90 का डिजाइन से किस तरह का डिजाइन हमें देखने को मिलेगा OnePlus 90 में तो डिजाइन की बात करो तो आपको लगभग कुछ हद तक OnePlus 9 स्रीज के जैसा डिजाइन देखने को मिलेगा वही टिरपल केमरा का आपको जो है सेटप देखने को मिलेगा गलास बैक में देखने को मिलेगा कुछ हद तक आपको 9 स्रीज जैसा जो है बैक डिजाइन देखने को मिलेगा OnePlus 90 में वहीं केमणा भाँ तर नाथ को तॉमा आरा का अब बात कर लेते दिस्प्ले आपको देखने को मिले सिक्स पॉंट प् Wait HD plus का display देखने को मिलेगा Super AMOLED पैनल के साथ देखने को मिलेगा and 120 एक का रिप्रेसिंग रेट भी देखने को मिलेगा and पंचोल वाला केमरा आपको देखने को मिलेगा तो display जो रहने वाला है OnePlus 9T का काफी interesting रहने वाला है डिस्पले काफी अच्छा रहेगा अगर आप display के लिए फोन लेना चाहते तो अवर आल काफी अच्छा फोन यह रहने वाला है तो फोन एवरेज देखो तो OnePlus 9 का जितना भी फोन आया काफी interesting था तो OnePlus 9T कैसे खड़ाब रहेगा यह भी काफी interesting रहने वाला है फोन अब बात कर लेते परफोर्मेंस इस फोन में किस तरह का रहने वाला है तो अंदाजा जो लगाया जा रहा है काफी leaks का तो आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है Qualcomm Snapdragon 8888 का processor यहां दोस्तों 888 का processor आपको देखने को मिलेगा जो कि काफी powerful processor है और काफी 5G processor है अभी अभी जो आप सब अगर कोई भी performance पाइस फोन लेना चाहिए जो कि इंडिया का टॉप अप पर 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 परोसेसर जो है इंडिया में और अभी यह किए सिरिफ Qualcomm Snapdragon 888 तो उसी processor के साथ आपको यह phone मिलने वाला है इंडिया में जो कि 5G के साथ आपको देखने को मिलेगा performance में कोई भी सिकायत आपको इस phone के साथ देखने को नहीं मिलेगा Qualcomm Snapdragon 8888 आपको परोसेसर इस phone में जो है मिलने वाला है तो performance का बात हो गया तो काफी अच्छा इस phone का performance रहने वाला है अब बात कर लेते camera की department के बारे में तो आपको जो camera देखने को मिलेगा रियर में 64 Megapixel का जो है देखने को मिलेगा और आपको 8 Megapixel का ultra wide angle lens देखने को मिलेगा और 5 Megapixel का micro lens जो है आपको इस phone में देखने को मिलेगा जो कि काफी interesting बात है selfie camera की बात को थो 32 Megapixel का जो है आपको selfie camera इस phone में देखने को मिलेगा बैटरी के बात करो तो 4500 mh जो है बैटरी देखने को मिलेगा और इंडिस प्रिंगर पींट आपको देखने को मिलेगा और साथ हो सकता आपको 3.5 mm का एडियो जग भी मिल जाए और फोन जो काफी interesting है और आप से भी को जो भी अब मैं अभी aspects बता रहा हूं यह सिर्फ लिक्स के माधियम से अभी confirm नहीं का आपको देखने को मिलेगा इसी के साथ लेकिन कुछ हद तक जो आपको इसी तरह का aspects मिलने वाला है जो भी जो आपको aspects बताया हूं लिक्स के माध 5000 के आज पास आपको इस फोन का प्राइज जो है इंडिया में देखने को मिलेगा पाद को फोन काफी interesting को मिल रहा है launch date की बारे में बार एंवान को स सेतम्बर में काफी time है दो मन्त का time है तो आपको सेतम्बर में यह phone finally अंडिया में देखने को मिलेगा तो मैं आप सभी को confirm एक वीडियो बना दूँगा तो उन प्लस नाइंटी लीक्स के माधियम से देखू तो काफी अच्छा फोने काफी अच्छा फोने तो वीडियो को कर देते हैं यहीं पर समाप वीडियो पसंद आयागा तो वीडियो को लैक करेगा चनल को सब्सक्राइब करेगा मिलता आप स सब्सक्राइब ने वीडियो के साथ तब तक क्या बाइबाइब टाइटा है